अभी परसों Ram Navami की तिथि थी। 25 करोड़ की आबादी UP में रहती है। 800 स्थानों पर Ram Navami के शोभा यात्रा थी, जुलूस भी थे और साथ साथ इस समय रमजान का महीना चल रहा है, रोजा अफ्तार के भी कार्यक्रम रहे होंगे। कहीं भी कोई तू-तू मैं मैं नहीं हुई, दंगे फसाद की बात तो दूर है। ये Uttar Pradesh की विकास की नई सोच को प्रदर्शित कर रहा है कि अब दंगा फसाद के लिए कोई जगह नहीं, अराजकता के लिए, गुंडागिर्दी के लिए, अफवाह के लिए कोई जगह नहीं है। Uttar Pradesh ने Ram Navami के अवसर पर मर्यादा पुरुषोत्तम भगवान श्री राम की पावन जयंती के अवसर पर यह साबित किया है।
नमस्कार, मैं अंजलि मिश्रा और स्वागत है आपका हमारे चैनल में। आपको बता दें कि Ram Navami के अवसर पर कई जगहों पर झड़प देखने के लिए मिली। कई जगहों पर Hindu मुस्लिम के दंगों जैसा माहौल था। कई जगहों पर एक समुदाय के लोगों ने दूसरे समुदाय के लोगों पर Ram Navami सेलिब्रेट करने को लेकर जो है अपनी तरफ से हमला किया। कहीं पर प्रशासन भी सख्त नजर आई और प्रशासन की तरफ से भी खासकर पश्चिम बंगाल में जो हाल देखने के लिए मिला कि Ram Navami का जुलूस निकाल रहे लोगों पर डंडे बरसाए गए। तो साफ तौर पर जिस तरीके से Ram Navami के जुलूस के दौरान अलग-अलग राज्यों में झड़प देखने के लिए मिली है, उस झड़प को देखते हुए अब इस पूरे मुद्दे पर Uttar Pradesh के मुख्यमंत्री yogi adityanath की प्रतिक्रिया आई है। आखिर yogi adityanath ने क्या कुछ कहा है, आइए इसके बारे में हम जरा विस्तार से समझ लेते हैं। Ram Navami के जुलूस के दौरान कुछ राज्यों में हाल ही में हुई झड़प के बाद Uttar Pradesh के मुख्यमंत्री yogi adityanath की प्रतिक्रिया आई है। उन्होंने दावा किया है कि Uttar Pradesh में बड़ी आबादी होने के बावजूद राज्य में कोई तनाव नहीं है। उन्होंने कहा कि Ram Navami के दौरान राज्य में अलग-अलग जगहों पर जुलूस निकाले गए, लेकिन कहीं भी कोई अप्रिय घटना सामने नहीं आई। उन्होंने इस संबंध में एक वीडियो ट्वीट किया जिसमें उन्होंने एक वीडियो साझा किया और ऊपर में कैप्शन भी लिखा लिखा यह दंगा फसाद के लिए कोई जगह नहीं है। साथ ही जो साझा किया हुआ वीडियो है उसमें yogi adityanath खुद जो है जनसैलाब को संबोधित करते नजर आ रहे थे और इस दौरान उन्होंने कहा कि Uttar Pradesh में 25 करोड़ की आबादी रहती है। 800 स्थानों पर Ram Navami की शोभा यात्रा को लेकर जुलूस निकाले गए। साथ साथ इस समय रमजान का महीना भी चल रहा है। कहीं भी तू तू मैं मैं नहीं हुई। दंगा फसाद की बात तो दूर है। ये Uttar Pradesh के विकास की नई सोच को जो है प्रदर्शित कर रहा है। यहाँ दंगा फसाद के लिए कोई जगह नहीं है। अराजकता, गुंडागर्दी और अफवाह के लिए भी यहाँ पर किसी तरीके की कोई जगह, कोई गुंजाइश नहीं है। बता दें कि yogi adityanath का यह बयान तब आया है जब हाल ही में Ram Navami में गुजरात, Madhya Pradesh, झारखंड और पश्चिम बंगाल जैसे राज्यों में हिंसा की खबरें सामने आई। इस हिंसा में दो लोगों की मौत हुई तो कई लोग जो है गंभीर रूप से घायल हो गए।
Madhya Pradesh के Khargone में शहर में मुस्लिम बहुमूल्य हिस्से में हिस्से से गुजरने वाली Ram Navami जुलूस पर पथराव के बाद आगजनी और हिंसा हुई। राज्य की भाजपा सरकार ने 94 लोगों को गिरफ्तार किया और जुलूस पर कथित रूप से पथराव करने वालों के खिलाफ कार्रवाई शुरू कर दी। कहीं कहीं पे तो बुलडोजर का बोलबाला देखने के लिए मिला और Madhya Pradesh में भी बुलडोजर चलता नजर आया। अब ऐसे में आपको बता दें कि कहीं ना कहीं ये जो स्टेटमेंट है yogi adityanath का ये सामने आया है, इससे ये बात साफ हो गई है कि यहाँ पर जो कानून व्यवस्था है जिसे लेकर कभी चीज़ें बोली जाती थी, मुद्दा बनाया जाता था, Uttar Pradesh एक इतना बड़ा राज्य है और यहाँ पर जो है कानून व्यवस्था को लेकर हमेशा एक मुद्दा बनाया जाता था, लेकिन कहीं ना कहीं Ram Navami में जिस तरीके से Uttar Pradesh जैसे बड़े राज्य जिसमें बड़ी आबादी जो है रहती है, बहुत सारे मुस्लिम समुदाय के लोग रहते हैं, Hindu समुदाय के लोग रहते हैं, अलग-अलग और समुदाय को मानने वाले जो है उसके लोग रहते हैं, इसके बावजूद किसी भी तरीके की कोई झड़प, कोई हिंसा देखने के लिए नहीं मिली। बहुत ही शांतिपूर्ण तरीके से जो है Ram Navami का जुलूस का काम संपन्न हो गया, जो कहीं ना कहीं yogi adityanath के जो ज़ीरो टॉलरेंस नीति है जो अपराधी है उनके खिलाफ उसकी नीति को दर्शाता है। कहीं ना कहीं yogi adityanath का डर बता रहा है, कहीं ना कहीं yogi adityanath का बुलडोज़र का जो डर है वो भी देखने के लिए मिला है कि कानून व्यवस्था बहुत ही बेहतरीन तरीके से काम कर रही है, कानून व्यवस्था बहुत ही स्ट्रॉन्ग तरीके से काम कर रही है। किसी भी तरीके की कोई दिक्कत, कोई भी परेशानी देखने के लिए इस Ram Navami के जुलूस में नहीं मिली। लोगों ने अपने अपने हिसाब से एक तरफ रमज़ान तो दूसरी तरफ Ram Navami का जुलूस, Ram Navami का त्यौहार बहुत ही शांतिपूर्ण तरीके से मनाया गया, क्योंकि पता है कि yogi adityanath की तरफ से पॉलिसी सीधी है, गलती करेंगे तो भुगतान भी करना पड़ेगा और ऐसे में कोई भी ये नहीं चाहेगा कि उसके पर्व पे ऐसी कोई गलती हो जाए जिसके वजह से उसके आने वाले कई सारे जो पर्व है वो जेल में बिताने पड़े। और यही कारण है कि yogi adityanath की कानून व्यवस्था में जो कड़ाई की गई है, कानून व्यवस्था में जो कई सारे बदलाव किए गए हैं, कानून व्यवस्था में जो सख्ती लाई गई है, इसका प्रभाव देखने के लिए मिल रहा है कि आज के वक्त में हर समुदाय के लोग बहुत ही कंटेंट तरीके से अपने अपने पर्व को मना रहे हैं, लेकिन किसी तरीके से कोई झड़प, कोई अशांति, किसी तरीके की कोई दंगा फसाद की खबरें निकल कर सामने नहीं आई है। कहीं ना कहीं Yogi सरकार का एक बड़ा अचीवमेंट है कि एक इतने बड़े राज्य में कानून व्यवस्था बहुत ही बेहतरीन तरीके से चल रही है, कोई भी लचर तरीके की व्यवस्था नहीं है, सब कुछ बहुत बढ़िया से प्लान तरीके से चल रहा है। और ऐसे में बड़े छोटे-छोटे राज्य जो है वहाँ पर इतनी मुश्किलें हुई Ram Navami पे, एक समुदाय के लोग दूसरे समुदाय से भिड़ गए। Madhya Pradesh में हाल दिखा, पश्चिम बंगाल में भी यही दिखा। पश्चिम बंगाल में तो कई जगह पर प्रशासन ने भी डंडे बरसाए, लाठी बरसाई Ram Navami का जुलूस निकालने वालों पे। तो साफ तौर पर इस तरीके के माहौल देखने गए, लेकिन Uttar Pradesh में बहुत ही भव्य तरीके से Ram Navami मनाया भी गया और सेलिब्रेट भी किया गया और किसी तरीके की कोई दंगा फसाद भी देखने के लिए नहीं मिली। और इसी चीज़ को लेकर Uttar Pradesh के मुख्यमंत्री yogi adityanath का बड़ा बयान आया। उन्होंने अपने राज्य में प्रशासन की तारीफ करते हुए कहा कि Ram Navami में Uttar Pradesh में 800 से ज़्यादा जगहों पर जुलूस निकले निकाले गए, लेकिन कभी कहीं पे भी कोई झगड़ा नहीं हुआ, दंगा फसाद तो दूर की बात है। लखनऊ में लालाजी टंडन की जयंती पर CM Yogi ने कार्यक्रम को संबोधित किया था और इसी दौरान उन्होंने कहा कि परसों Ram Navami थी, Uttar Pradesh में 25 करोड़ की आबादी रहती है, 800 स्थानों पर Ram Navami की शोभा यात्रा की जुलूस भी निकली। साथ साथ जो है इस समय रमज़ान का महीना भी चल रहा है, रोज़ा इफ्तार के भी कार्यक्रम रहे होंगे। CM Yogi ने कहा कि कहीं भी तू तू मैं मैं नहीं हुई है, दंगे फसाद की बात तो दूर है। यह Uttar Pradesh के विकास की नई सोच को प्रदर्शित करता है। यह दंगा फसाद के लिए कोई भी जगह नहीं है, अराजकता के लिए, गुंडागर्दी के लिए और अफवाह के लिए कोई जगह नहीं है। Uttar Pradesh में Ram Navami के अवसर पर मर्यादा पुरुषोत्तम राम की पावन जयंती के अवसर पर ये साबित किया गया है। इससे पहले भी yogi adityanath ने ट्वीट करके लिखा था कि लालाजी टंडन का व्यक्तिगत सकारात्मक राहों पर आगे बढ़ने का एक माध्यम था, अतः हर एक कार्यकर्ता उन पर गौरव की अनुभूति करता है। किसी की कहीं भी सुनवाई नहीं होती थी तो बाबूजी उसके लिए उपलब्ध रहते थे और केवल भाजपा ही नहीं, अन्य दल और समुदाय के लोग भी उनके पास जाया करते थे। CM Yogi ने लिखा कि लालाजी टंडन आज भौतिक रूप से भले ही हम लोगों के बीच नहीं है, लेकिन वो अपने कार्यों, लेखन, स्मृतियों के माध्यम से सवे जो है सदैव हमारे बीच जीवित रहेंगे। उनकी जयंती के अवसर पर UP सरकार की ओर से उन्हें विनम्र श्रद्धांजलि अर्पित करते हुए उनकी स्मृतियों को कोटि-कोटि नमन उन्होंने किया। तो साफ तौर पर इसी दौरान इन्होंने जो है ये बातें कहते नजर आई। वहीं आपको बता दें कि Ram Navami के अवसर पर देश के 10 राज्यों में हिंसा, पथराव और आगजनी की घटना हुई। दिल्ली, Madhya Pradesh, गुजरात, पश्चिम बंगाल, गोवा, महाराष्ट्र, झारखंड, बिहार, कर्नाटक और छत्तीसगढ़ के अलग-अलग जो इलाके हैं वहां पर सांप्रदायिक तनाव देखने को मिला। देश के इन राज्यों में हिंसा के बाद Uttar Pradesh के मुख्यमंत्री yogi adityanath ने बयान दिया और कहा कि यहाँ पे तो सबसे ज़्यादा आबादी है, यहाँ पर तो सबसे ज़्यादा जो है 25 करोड़ की आबादी है, लेकिन यहाँ पर कानून व्यवस्था कितनी जो है सख्त है कि यहाँ पर Ram Navami के अवसर पर 800 अलग-अलग जगहों पर जुलूस निकले, लेकिन कहीं पर किसी तरीके की दंगा फसाद, किसी तरीके की सांप्रदायिक हिंसा देखने के लिए नहीं मिली। वहीं आपको बता दें कि yogi adityanath के कानून व्यवस्था की चर्चा आज हर जगह है। आलम कुछ ऐसा है कि बिहार हो या Madhya Pradesh, हर जगह yogi adityanath के जो बुलडोजर मॉडल है उसको अपनाने की बात कही जाती है, उसकी तारीफ की जाती है और कहा जाता है कि यहाँ पर भी yogi adityanath वाला जो मॉडल है उसे लेकर आना चाहिए, यहाँ पर भी yogi adityanath का बुलडोजर वाला मॉडल चलना चाहिए ताकि इससे कानून व्यवस्था और भी मजबूत हो सके और जो लचर कानून व्यवस्था है, जो जो गुंडे हैं, माफिया है, उन पर सख्त कार्रवाई हो सके। तो साफ तौर पर yogi आदित्यनाथ ने ram navami के अवसर पर भी साबित कर दिया कि किस तरीके से Uttar Pradesh जैसे बड़े राज्य में भी कानून व्यवस्था yogi आदित्यनाथ के अंडर में जो है पूरी तरीके से सुरक्षित और कठोर और स्ट्रिक्ट और कहीं ना कहीं बैलेंस्ड है, जिसकी वजह से किसी तरीके की कोई झड़प, कोई हिंसा, कोई सांप्रदायिक दंगा फसाद देखने के लिए नहीं मिला है। तो साफ तौर पर जो है yogi आदित्यनाथ की तरफ से बड़ा बयान है और कहीं ना कहीं एक एग्जाम्पल भी सेट किया गया है Uttar Pradesh जैसे बड़े राज्य में कि अगर कानून व्यवस्था सही रहे, कानून व्यवस्था अगर मजबूती से अगर आप उसको ठीक करके रखेंगे तो किसी भी तरीके की सांप्रदायिक हिंसा या फिर किसी तरीके के दंगे फसाद के लिए कोई जगह नहीं रहेगी। तो Uttar Pradesh ने एक एग्जाम्पल सेट किया है। अब ऐसे में इस मुद्दे को लेकर yogi आदित्यनाथ के बयान को लेकर भी अगर कुछ कोई अपडेट आगे भी आएगा तो सब आपको अपडेटेड रखेंगे। फिलहाल के लिए आपने ये पूरा मुद्दा जान लिया है कि देश के दस अलग अलग राज्यों में जो हिंसा हुई उसके बाद yogi आदित्यनाथ ने अपने बयान में क्या कुछ कहा है और इस पूरे मुद्दे पर आपकी भी जो राय हो हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताएं।